हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारा अपना स्काइड को। बता दें नए साल में बहुत ही बड़ी खुशखबरी आम यात्रियों के लिए यहाँ पे मिल सकती है। जैसा कि मुंबई लोकल ट्रेन काफ़ी दिनों से बंद है जब से लॉकडाउन है, लेकिन यहाँ पे खुली है, लेकिन आम नागरिक के लिए लोकल ट्रेन अभी भी यहाँ पे चालू नहीं हुई है। दोस्तों बता दें यहाँ पे रेलवे की तरफ से और यहाँ पे महाराष्ट्र सरकार की तरफ से बहुत ही बड़ी अपडेट ये आ रही है कि आम यात्रियों को नए साल में आपकी यहाँ पे मुंबई लोकल शुरू हो सकती है। देख सकते हैं मुंबई भारतीय रेलवे ने आम जनता के लिए मुंबई लेकर फिर से शुरू करने की तैयार है। रेलवे का कहना है कि नब्बे फीसदी रेल सेवाएं चलने लगी हैं, बची दस फीसदी चलाने में कोई समस्या नहीं है। इससे मुंबई करों को नए साल में उम्मीद बन गई है कि जल्द ही लोकल ट्रेनें सभी के लिए सफ़र की अनुमति मिलेगी। हालांकि अक्टूबर के बाद राज्य सरकार की इसकी ओर से कोई भी संबंध में आधिकारिक बातचीत नहीं हुई, यानी कि दोस्तों राज्य सरकार की तरफ से आधिकारिक बातचीत अभी रेलवे में नहीं हुई। लेकिन दोस्तों बता दें कि कुछ यहाँ पे नेताओं ने महाराष्ट्र सरकार के यहाँ पे कहा था कि नए साल में आपकी एक से लेकर आठ जनवरी के बीच में नई ट्रेनें हम यहाँ पे नई ट्रेनें लोकल ट्रेनें जो भी यहाँ पे आम नागरिक के लिए उसके लिए चलाई जा सकती है। तो दोस्तों बता दें यहाँ पे जब यात्री बढ़ेंगे तब धीरे धीरे सभी रेल सर्विस बढ़ानी पड़ेगी। रेलवे के सूत्रों के मुताबिक समय में वर्गीकरण करने के बजाय सभी ट्रेनों की क्षमता पूरी यात्रियों को चलाने की अनुमति दी जा सकती है। तो दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट, जैसा कि दोस्तों अभी आपको बता दें कि पंद्रह लाख यात्री यहाँ पे रोजाना सफ़र कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों बता दें उसमें ज़रूरी सेवाएं जो भी यहाँ पे अपने ज़रूरी कागजात हैं वही दिखाकर यात्रियों को यहाँ पे सफ़र करने की अनुमति दी जा रही है। और साथ साथ दोस्तों यहाँ पे बात करें महाराष्ट्र सरकार की तरफ से भी इसका ऐलान कर दिया गया है कि नई साल में हम यहाँ पे जनवरी में आपकी मुंबई लोकल ट्रेन आम नागरिक के लिए चालू करेंगे। हालांकि दोस्तों अभी तक आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक कोई भी ऐसी घोषणा नहीं की गई है, लेकिन कुछ बयानबाजी हुई है उसके मुताबिक एक से लेके आठ जनवरी के बीच में यहाँ पे कुछ आपको खुशखबरी देखने को मिल सकती है और आम नागरिक के लिए मुंबई लोकल चलने की उम्मीद है। यही दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट देनी थी आपको। अपडेट अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी पल पल की अपडेट देते रहें। और दोस्तों आपके इसके बारे में क्या करना है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है दोस्तों, दोस्तों को भी शेयर कर दें जो भी मुंबई लोकल का वेट करें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर से अपडेट के साथ।